Hi guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 9th of December 2020। तो आज है तारीख 9 दिसंबर 2020। आज की तारीख से जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करो और जाकर उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। उस टेलीग्राम चैनल पर डेली बेसिस पे इस लेक्चर की पीडीएफ तो मिलती ही है, साथ में The Hindu न्यूज़पेपर भी मिल जाता है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर The Hindu न्यूज़पेपर भी मिल जाता है, जो कि आपकी यूपीएससी प्रिपरेशन में काफ़ी सारा हेल्प करने वाला है। ओके, तो गाइस इसी बात पे आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसा रेड कलर का बटन आ रहा होगा नीचे की साइड, आपको अपना एक छोटा सा सपोर्ट दिखाना है by subscribing this channel. Bell icon press जरूर कर लेना ताकि आपके पास सारी की सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। नाउ बढ़ते हैं आगे और आते हैं आर्टिकल नंबर वन के ऊपर। इस आर्टिकल में इंडिया के अंदर जो भी स्मगलिंग हुई है उसके रिगार्डिंग एक रिपोर्ट लाई गई है 2019-20 की। तो उस रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे, कहाँ कहाँ स्मगल देखा गया है उसके बारे में बात करी गई है। तो फाइनली इस आर्टिकल को हम लोगों ने ऑल इंडिया रेडियो न्यूज़ से लिया है। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमी कहाँ पे आता है? जीएस पेपर थ्री में। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो आपको मालूम होना चाहिए। नाउ तो अगर हम बात करें यहाँ पे यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर ने ये रिलीज़ करा है इस स्मगलिंग इन इंडिया रिपोर्ट को। ये 2019-20 की रिपोर्ट लाई गई है जिसमें एनालिसिस करा गया और देखा गया किस किस चीज़ों में यहाँ पे स्मगल देखा गया है। तो ज़्यादातर यहाँ पर gold, foreign currency, narcotics drugs, security, environment and commercial frauds, ये सारी चीज़ें ज़्यादातर देखी गई हैं इन सब चीज़ों में। नाउ जो ये रिपोर्ट है ये किसने कंपाइल करी है? ये कंपाइल करी गई directorate of revenue intelligence DRI के द्वारा। अब जो ये डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस है इन्होंने डिटेक्ट करे 412 केस तो कॉन्ट्राबैंड से रिलेटेड, साथ ही साथ 837 इकोनॉमिक ऑफेंडर्स देखे, 761 कॉम्प्लेक्स केसेस देखे कस्टम ड्यूटी को लेकर, यानी कि काफ़ी सारा फ्रॉड, काफ़ी सारा स्मगल देखने को मिला है, ऐसा इस रिपोर्ट में बताया गया। इस ऑन the occasion जो ये डीआरआई है, डीआरआई का क्या, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, उत्कृष्ट सेवा सम्मान 2020 ये अवार्ड दिया गया है। संकरन एक ऑफिसर हैं, इसी ओकेजन के ऊपर एक ऑफिसर हैं संकरन, तो उनको एक अवार्ड दिया गया है, जो कि ऑफिसर थे ये 1961 के बैच के इंडियन रेवेन्यू सर्विस के ऑफिसर थे, तो इनको यहाँ पर ये एक अवार्ड भी दिया गया है इन सब चीज़ों के दौरान। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे, आता है हमारा आर्टिकल नंबर टू और इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। इस आर्टिकल को ऑल इंडिया रेडियो से लिया है अगेन, और यहाँ पर बात करी जा रही है ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 के बारे में। हाँ, तो एक टीचर को ग्लोबल रिकग्निशन दिया है बाय गिविंग द प्राइज. यहाँ पे एक प्राइज़ दिया गया और वो प्राइज़ इतना भारी प्राइज़ है वन मिलियन यूएस डॉलर का। तो अब प्राइमरी स्कूल टीचर हैं, ये महाराष्ट्र सोलापुर से बिलोंग करते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र में सोलापुर जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से ये इन्होंने जीता है one million US dollar global teacher prize 2020। क्यों? क्योंकि इन्होंने प्रमोट किया है गर्ल्स की एजुकेशन को, यानी गर्ल्स को आगे बढ़ावा दिया है एजुकेशन सेक्टर के अंदर में। दैट इज़ वाई यहाँ पर इनको ये प्राइज़ दिया गया है। नाउ यहाँ पर अगर इनका नाम देखें तो है रंजीत सिंह दिसाले, इनका पूरा नाम है, और यहाँ पे परितवड़ी विलेज से ये बिलोंग करते हैं। अवार्ड दिए, अवार्ड दिया गया इन्हें, आपको मालूम है जो मैंने अभी बताया, ठीक है। तो अवार्ड के उसमें वन मिलियन डॉलर इन्हें अवार्ड दिया गया है। और क्यों? क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है जो गर्ल्स एजुकेशन है उसको प्रमोट कर कर। जो ये thirty two year old teacher हैं, यहाँ पर ये विनर हो चुके हैं और इनकी जो थिंकिंग है वो आप देखो कितनी डिफरेंट है। इनकी थिंकिंग क्या है, इन्होंने यहाँ पर जब ये अवार्ड जीता तो ये बोला कि यहाँ पे जो हाफ डॉलर है ये, ये देखो इसमें टेन नाम थे, दस फाइनलिस्ट थे जिनमें से ये विनर बने हैं। तो इनके द्वारा ये बोला गया कि जो ये हाफ मिलियन डॉलर है ये क्या करेंगे, ये इन नौ फाइनलिस्ट को दे देंगे, ठीक है, जो भी इनके साथ थे, कि वो लोग आगे अपना इसी चीज़ में ऐसे ही यहाँ पर आगे बढ़ते रहें, ठीक है। ना उसके बाद ये जो अवार्ड है, इस अवार्ड को एस्टेब्लिश करा गया था बाय लंदन बेस्ड वार्के फाउंडेशन के द्वारा। और उसके साथ यहाँ पर इन द पास्ट जो दिसाले जी हैं इनको इनोवेशन रिसर्चर भी आ, बोला जाता है और इन्हें अवार्ड मिला था इस कैटेगरी में भी, ठीक है। और इनका नाम जो है फीचर करा गया था सत्या नडेला की बुक में हिट रिफ्रेश के अंदर में। तो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, याद रखना इनका नाम। नाउ आते हैं आर्टिकल नंबर थ्री के ऊपर। इस आर्टिकल को Indian Express न्यूज़पेपर से लिया है, सोशल इश्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सोशल इश्यूज कहाँ पे आता है? जीएस पेपर वन में आता है। नाउ यहाँ पर एक ट्राइबल के बारे में बात हो रही है, उस ट्राइबल का नाम है थारू ट्राइबल। तो जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है, यूपी सरकार है, वो क्या कर रही है, एक स्कीम ला रही है जिसमें क्या होगा, वो थारू ट्राइब से आ, क्या हो सकता है, जो हम लोग यहाँ पे आसपास रहने वाले लोग हैं उत्तर प्रदेश में, वो वाकिफ हो सकते हैं इन ट्राइबल पीपल से। ऐसी एक स्कीम लेकर आ रही है, तो आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग इस थारू ट्राइब के बारे में पढ़ेंगे। जो ये थारू कम्युनिटी है ये ज़्यादातर बिलोंग करते हैं तेरई से। तेरई देखो जगह है लोलैंड्स अमिड द शिवालिक्स और लोअर हिमालयास। शिवालिक्स और लोअर हिमालयास में यहाँ पर बिलोंग करती है। नाउ अगर मैं बताऊँ यहाँ पर एग्जैक्ट ये जो कम्युनिटी है थारू कम्युनिटी, ये एग्जैक्टली कहाँ पे बिलोंग करती है, शिवालिक और लोअर हिमालयास के बीच में तेरई लोलैंड। ओके, जो मोस्ट ऑफ देम यहाँ पे फॉरेस्ट ड्वेलर्स होते हैं, यानी जो थारू होते हैं, थारू पीपल होते हैं, ये ज़्यादातर फॉरेस्ट में रहने वाले होते हैं। काफ़ी सारे यहाँ पे ज़्यादातर होते हैं एग्रीकल्चर करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं। अब ये जो वर्ड है थारू, ये लोग बिलीव करते हैं इस स्थाविर में, ठीक है, यानी कि थेरावाड़ा बुद्धिज्म के अंदर ये लोग काफ़ी ज़्यादा बिलीव रखते हैं। साथ ही साथ लॉर्ड शिवा यानी महादेव को बहुत ज़्यादा मानते हैं। इनका कहना है कि महादेव एक प्रोवाइडर हैं सनशाइन के, रेन के, ठीक है। तो यहाँ पर इनके द्वारा ये सारी बातें कहना है ना। उसके बाद जो थारूज अगर हम बात करें कहाँ पे रहते हैं, इंडिया और नेपाल दोनों ही जगह पर रहते हैं। इंडिया में तेरई बोला जाता है, जो कि ज़्यादातर रहते हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार। देखो यहाँ पे उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार, जो ये ऐसा ये वाला एरिया है, यहाँ पर इस एरिया को तेरई बोला गया है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। अब जो मेंबर्स हैं इस ट्राइब के, वो लोग क्या खाते हैं? ज़्यादातर वीट खाते हैं, कॉर्न खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, अपने घर के आसपास यही सारी चीज़ें उगाते भी हैं, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा काफ़ी सारी डायलेक्ट्स वगैरह बोलते हैं, काफ़ी सारी भाषा इनकी अलग अलग हैं। जैसे नेपाल के अंदर अलग अलग वेरिएंट्स बोले जाते हैं भोजपुरी के, और अगर हम ईस्टर्न नेपाल के बारे में बात करें तो वहाँ पर वेरिएंट्स बोले जाते हैं अलग अलग मैथिली के वेरिएंट्स बोले जाते हैं, यानी कि ट्राइबल पीपल अलग अलग अपनी लैंग्वेजेस इस्तेमाल करते हैं। थारू वुमेन जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर प्रॉपर्टी राइट्स होते हैं उनके पास, यानी कि जो थारू वुमेन्स होती हैं, जैसे मैंने अभी आप लोगों को पिक्चर दिखाया था ये वाला, इस तरीके की यहाँ पर इनकी लुकिंग होती है देखने में, ज़्यादातर ये लोग नेपाली की तरह लगता है। लेकिन ये जो थारू वुमेन होती हैं ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होती हैं, ठीक है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें, इनका ज़्यादा हक होता है ज़मीनों के ऊपर, क्योंकि ये लोग घर भी संभालती हैं और काम भी करती हैं, ठीक है। बहुत कुछ यहाँ पर इनको देखना पड़ता है और इसी वजह से यहाँ पर इन्हें स्ट्रॉन्गर वुमेन बोला जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यूपी गवर्नमेंट, हमारी उत्तर प्रदेश सरकार एक स्कीम लेकर आ रही है, वो क्या है? स्टेट गवर्नमेंट काम करेगी इस चीज़ के ऊपर कि जो थारू विलेजेस हैं, कहाँ पर? बलरामपुर, बहराइच, लखीमपुर, पीलीभीत, पीलीभीत जो कि नेपाल के बॉर्डर के आसपास हैं, वहाँ पर होम स्टे स्कीम लाने वाली है। यानी कि जो थारू लोग हैं उनके साथ वहाँ के लोग, उत्तर प्रदेश के लोग जाकर रह सकते हैं और उनकी जो कल्चर है उनको सीख सकते हैं, देखते देखेंगे कि किस तरीके से वो लोग रहते हैं, कैसे अपनी सारी चीज़ें अपनाते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार जो है ये स्कीम लेकर आ रही है, और कुछ नहीं है इस आर्टिकल के अंदर में। ओके, ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पे आते हैं। यहाँ पर इस आर्टिकल को पीआईबी से लिया है, एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो एनवायरनमेंट कहाँ पे आता है? जीएस पेपर थ्री में आता है। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें, दो न्यू जू हैं, दो न्यू जू को यहाँ पे जो जूज हैं चिड़ियाघर, दो चिड़ियाघर को मान्यता दी है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, तो उसी के बारे में बताया गया। At the thirty seventh general body meeting हुई है सेंट्रल जू अथॉरिटी की, और इसको चेयर किसने करा है? यूनियन मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट ने। तो दो नए चिड़ियाघर का नाम दिया गया और उनको मान्यता दी गई। तो जो दो नए चिड़ियाघर हैं वो कौन कौन से हैं? सबसे पहला राजगीर जू सफारी नालंदा बिहार में, और दूसरा है शाहिद अशफाक उल्लाह खान प्राणी उद्यान, ये गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है। तो इनको मान्यता दी गई है कि यहाँ पर एज अ जू की तरह। तो ये अब अगर हम इनके बारे में जानें तो मेन चीज़ यही है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये कहाँ पर हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं, लोकेशन क्या है, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो ये राजगीर जू सफारी है ये नालंदा बिहार के अंदर है, इसकी लोकेशन याद रखना। और जो दूसरा वाला हमारा शहीद अशफाक उल्लाह खान प्राणी उद्यान गोरखपुर के अंदर में है, ये ज़ू कहाँ पर है? गोरखपुर यूपी के अंदर में है। और इस ज़ू के एस्टेब्लिशमेंट के साथ उत्तर प्रदेश के अंदर टोटल मिला के नौ चिड़ियाघर हो चुके हैं, याद रखना।
इस ज़ू को मिलाकर नौ चिड़ियाघर कंप्लीट हो चुके हैं और जो ये मेन ज़ू है ये सिचुएटेड है कहाँ पर, गोरखपुर के अंदर यहाँ पर ये सिचुएटेड है। नाउ आगे बढ़ते हैं। Now guys यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आ, इस चैनल का मैंने नाम बदल दिया है। पहले यहाँ पर इस चैनल का नाम दीपक यादव साइंस अकेडमी हुआ करता था। नाउ मैंने उसका नाम बदल कर Deepak Yadav Education कर दिया है। मैं बहुत टाइम से इस चैनल का नाम बदलना चाहता था। और गाइज़ यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को नई नई मिलेंगी। डेली बेसिस पे मेरे जो चैनल है इस पर एक मॉर्निंग में सुबह पाँच बजे ये Daily Current Affairs की वीडियो मिलती है, क्वालिटी वीडियो पूरे यूट्यूब के ऊपर। दूसरा आपको the Hindu newspaper analysis मिल जाता है साढ़े छः बजे के, साढ़े छः बजे से सात बजे के आसपास, उसको जाकर ज़रूर देखा करो, बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी। तो ये दोनों चीज़ें मेरी चैनल पर चली रही हैं। साथ में मैं और भी बहुत सारे करंट अफेयर के ऊपर वीडियोज़ अपलोड करा करूँगा। अभी मेरे पास कुछ टाइम नहीं है तो मैं आने वाले टाइम पर ढेर सारी वीडियोज़ भी लाया करूँगा। डेली बेसिस पे तीन से चार अलग से वीडियोज़ आया करेंगी, जिस वजह से मैंने अपने यहाँ पर चैनल का नाम बदला है। और I hope guys यहाँ पर आप लोग कंफ्यूज नहीं होगे। जो मैं बस वही बता रहा हूँ कि बिल्कुल कंफ्यूजन मत करना, जो चैनल आपका पहले था वही बिल्कुल सेम है, बस खाली मैंने नाम चेंज कर दिया और इसका एक लोगो चेंज कर दिया है। ओके, नाउ यहाँ पर डिस्कस करते हैं हम लोग अपना लास्ट आर्टिकल। इस आर्टिकल को ऑल इंडिया रेडियो से लिया है, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इस आर्टिकल में हेडिंग देखोगे तो स्किल डेवलपमेंट सेंटर यहाँ पे आप कह सकते हो लॉन्च करा गया है छल्लकरे में। अब यहाँ पर Hindustan Aeronautics Limited IISc skill development centre ये छलकरे में क्या करा गया है, लॉन्च करा गया है। छलकरे कहाँ पर है, चित्रदुर्गा डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका के अंदर में। तो यहाँ पर ये आप कह सकते हो इसको लॉन्च तो करा गया, अब यहाँ पर ये सेंटर लॉन्च करा गया। इस सेंटर के अंदर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स दिए जाएंगे, पांच कोर्सेस, मेन पांच कोर्सेज दी जाएंगी। उन कोर्सेस में इंजीनियरिंग के बारे में काफ़ी कुछ सिखाया जाएगा। जो ये प्रोग्राम्स हैं उन सब में इंजीनियरिंग लाइन के अंदर काफ़ी सारे एरियाज़ हैं, जैसे कि प्रोग्राम्स में एरो एरोस्पेस के बारे में सिखाया जाएगा, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर्स के बारे में यहाँ पे सारी चीज़ें कवर करी जाने वाली हैं इन प्रोग्राम्स के अंदर में। जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, इन्होंने यहाँ पर इसका उद्घाटन किया है, इस स्किल डेवलपमेंट सेंटर का छलकरे में इसी साल इसका उद्घाटन भी करा है। ये जो सेंटर है ये बेसिकली लोकेटेड है आईआईएससी न्यू 15 एकड़ क्या कैंपस है छलकरे में। ये जो प्रोजेक्ट है as a science and technology city it is well equipped with the modern labs. यहाँ पर जो ये कैंपस बना हुआ है बहुत बढ़िया बढ़िया यहाँ पे लैब्स बनी है, क्लासरूम्स हैं, ऑडिटोरियम है, रेसिडेंशियल एकोमोडेशन है और 250 ट्रेनीज हैं, फैकल्टी मेंबर्स हैं, यानी कि पूरी तरह से यहाँ पर तैयारी कर रखी है कि काफ़ी अच्छे से प्रोग्राम वगैरह प्रोवाइड करवाया जाएगा और काफ़ी अच्छे से यहाँ पे ट्रेनिंग वगैरह देने जाने वाली है। नाउ यहाँ पे एक वर्ड आया था Hindustan Aeronautics Limited HAL। तो इसके बारे में थोड़ा सा डिटेलिंग दी गई है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एक इंडियन स्टेट ओन्ड एरोस्पेस है, डिफेंस कंपनी भी है, जिसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर के अंदर में, जो कि इंडिया में है बेंगलोर। और साथ ही साथ इसको गवर्न करा जाता है under the management of Indian Ministry of Defence. Indian Ministry of Defence इस पूरे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL को गवर्न करती है, तो याद रखना। तो गाइज यहाँ पर ये पूरी की पूरी इंजीनियरिंग स्किल्स के ऊपर काम करा जाएगा लोगों की, उसी वजह से इस कैंपस को बनाया गया है। यहाँ पर ढेर सारे प्रोग्राम्स वगैरह भी कंडक्ट कराए जाने वाले हैं आने वाले टाइम पर। तो गाइज इसी के साथ होता है हमारा आज का Daily Current Affairs का वीडियो का एनालिसिस पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को मज़ा आया होगा। मज़ा आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मैं यहाँ पर टारगेट रख के चल रहा हूँ 300 लाइक्स का, जिस जितना मैंने कल रखा था, लेकिन कल आप लोगों ने पूरा नहीं करा उस टारगेट को, बट यहाँ पर कोशिश है कि आज आप लोग पूरा करो। तो गाइज 300 लाइक्स हमारा टारगेट है, आप लोग अपना एक छोटा सा सपोर्ट दिखा सकते हो। नाउ गाइज चलते हैं यहाँ पर वीडियो को एंड करते हैं और थोड़ी देर में the Hindu newspaper analysis upload हो जाएगा, उसको देखना बिल्कुल मत भूलना। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक दे रखा है, वहाँ से आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके, तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से ऐसे ही नेक्स्ट बेहतरीन वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.